हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको मालूम ही है कि Jamia में अलग अलग कोर्सेज़ में अलग अलग तरीके से एडमिशन होता है। जैसे Jamia में अगर आपको एडमिशन लेना है तो एक तो ये है कि एंट्रेंस के थ्रू भी आपको एडमिशन मिलता है, दूसरा डिस्टेंस मोड के थ्रू भी यानी सेंटर फॉर डिस्टेंस, तीसरा जो है आप बात करें तो मतलब सीयूईटी के थ्रू या नॉन, ये सारी चीज़ें हैं। अलॉन्ग विथ ये है कि Jamia में आप प्राइवेट के फॉर्म के थ्रू या प्राइवेट, जैसे Jamia में प्राइवेट फॉर्म रिलीज़ किए जाते हैं तो प्राइवेट कोर्स के थ्रू भी आप Jamia में एडमिशन ले चुके हैं और उसका फॉर्म जो है आ चुका है। सबसे पहले तो इसके ही Official साइट्स पर रहेंगे और देखिए यहाँ पे, सो यहाँ पे देखिए टॉप पे नोटिफिकेशन उन्होंने रिलीज़ कर रखा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। कह रहे notice for private examination form UG and PG. इसमें जो है पहली बात तो यह है कि डायरेक्ट एडमिशन होता है और डायरेक्ट आपको फॉर्म अप्लाई करना होता है। तो आप देखें यहाँ पे इस नोटिफिकेशन में क्या कहा जा रहा है। कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन के बिहाफ में नोटिफिकेशन रिलीज़ करा गया है। Annual examination form for the session twenty four five दो हज़ार चौबीस पच्चीस में जो स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं या एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो जो फर्स्ट ईयर का जो एग्जामिनेशन जो होने वाला है उसके एग्जामिनेशन फॉर्म जो है इन सारे कोर्स का रिलीज़ कर दिया गया है। ये फर्स्ट ईयर का है, इसमें कुछ कोर्स सेकेंड ईयर का भी है जिसके लास्ट डेट जो है इन्होंने दे रखा है। अब जैसे फर्स्ट ईयर के अंदर कौन कौन सा प्राइवेट के थ्रू कोर्सेज है वो, जैसे M A Arabic, English, Hindi, Islamic studies, M A Persian, Urdu, economics, M A political science, sorry B A political और बी ए सोशियोलॉजी। इसके अलावा ये मास्टर्स के कोर्स कोर्स हैं। आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए देखिए पहले यहाँ पे candidate interested in seeking admission to the above program advise to submit their application form through online mode. They are also required to submit hard copy of the, यानी कि पहले ऑनलाइन सबमिट करना पड़ेगा, देन आपको hard copy counter counter number एक पे गेट नंबर ट्वेंटी पे सबमिट करना पड़ेगा Jamia में। पहला लास्ट डेट जो है वो आपका ट्वेंटी नवंबर है और वैसे लेट फ़ी के साथ आप थर्टी नवंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। मैं फिर से रिमाइंड कर रहा हूँ, Jamia के अंदर जो प्राइवेट मोड के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं उन लोगों के लिए काफ़ी हेल्प करने वाला हो। फिर एक सवाल होगा कि ये इन आ, कौन सा स्टूडेंट यानी प्राइवेट मोड के थ्रू कौन सा स्टूडेंट एडमिशन ले सकते हैं, तो उसके लिए भी हम आपको साइट्स पर ही आ रहे हैं और आपको दिखाते हैं कि कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं या एडमिशन ले सकते हैं। जब आप इसके साइट्स पर आएंगे तो यहाँ पे कई सारी चीज़ें दिख जाएगा। तो अभी हम, अच्छा एक बात और, Jamia के अंदर जो है टेन ट्वेल्व भी प्राइवेट मोड के थ्रू होता है, यानी दसवीं और बारहवीं भी जो यहाँ पर प्राइवेट मोड के थ्रू होता है। तो जो स्टूडेंट यहाँ से टेन ट्वेल्व करना चाहते हैं वो भी यहाँ से लाइक कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है who is eligible for a private candidates, या प्राइवेट कोर्स के लिए कौन स्टूडेंट इसमें एलिजिबल है। तो पहले चाहिए कि वो जो भी गर्ल्स स्टूडेंट है, वेमेन जो है ये गर्ल्स कह लीजिए, वो यहाँ पे एलिजिबल अप्लाई कर सकती हैं। अलॉन्ग विथ ये कि जो परमानेंट एम्प्लॉई है Jamia Millia Islamia का, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। डिफेंस पर्सनल जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और जो उर्दू मीडियम के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी, और फिजिकली हैंडीकैप्ड, यानी इसमें देखा जाए तो सिर्फ पांच टाइप के स्टूडेंट हैं। अब आप देख लीजिए कि इनमें से किस कैटेगरी के अंदर आते हैं। अगर इस कैटेगरी के अंदर आते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और आपको एडमिशन मिल जाएगा। सो ये रहा डिटेल जो मैंने आपको शेयर किया। बाकी अभी अगर हम अपडेट्स के बारे में थोड़ा बात कर लें तो कल ही Jamia ने जो है जो स्पॉट राउंड में पार्टिसिपेट किया था उसका लिस्ट आ चुका है, रिजल्ट पब्लिश हो चुका है। एग्जामिनेशन फॉर्म को लेकर जो ग्लिचेज आ रहे थे अप्लाई करने में वो अब रिजॉल्व कर लिया गया, यानी Jamia के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना होगा तो आपको इस लिंक से फिल करना होगा। दूसरी बात ये भी है कि कई लोग आ, मतलब प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो उनका सोल्यूशन ये है कि आपको कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन जाना होगा और उनको अपना प्रॉब्लम बताइएगा, उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। सो ये रहा अभी तक का जो अपडेट। बाकी इनकेस और भी, जैसे जाहिर सी बात है आप अलग अलग कोर्सेज़ के लिए एंट्रेंस के लिए एंट्रेंस के फॉर्म को लेकर इंतजार में हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, वीडियो लाइक कीजिए, आपको वक्त पे सारा कुछ पता चल जाएगा, अपडेटेड रहिएगा सिर्फ।